राम राम, जय छत्तीसगढ़। आप सबको पुनः मकर संक्रांति, पोंगल और लोहड़ी त्योहार की बहुत ढेरों शुभकामनाएं। पूरे देशवासियों को बहुत बहुत बधाई, बहुत शुभकामनाएं। प्रभु राम जी का स्मरण करते हुए भव्य राम मंदिर का माहौल चल रहा है पूरी दुनिया में, भारत में। मेरे को लगता है कि आप सब भी राममय हो गए होंगे। जरूरी है, अगर इस देश की समृद्धशाली विरासत को अगर आगे बढ़ाना है, इस देश में राम राज्य लाना है। राम राज्य का अर्थ ये नहीं होता कि आप किसी जाति और धर्म के विरोधी हैं। राम राज्य का ये अर्थ होता है कि सभी सुखी हो, देश में अत्याचार अन्याय ना हो और प्रेम और सद्भाव बना रहे। देखिए, मैं आज अपने इस Sach Se Sakshatkar चैनल के माध्यम से एक जो राजनीतिक डेवलपमेंट हुआ उस पर मैं आ, कुछ विश्लेषण करना चाहता हूं। अमित जोगी जी का आ, देश के चाणक्य कहे जाने वाले कुशल प्रशासक अमित शाह जी के साथ, गृह मंत्री, सहकारिता मंत्री के साथ जो फोटो आ, लगातार वायरल हो रहा है, छप रहा है पेपरों में, उस पर मैं अपनी एक विचार, एक विश्लेषण रखना चाहता हूं। उम्मीद है कि आप सबको मेरे को जरूर पसंद आएगा। देखिए, आप विधानसभा चुनाव हुए, जोगी कांग्रेस लगभग समाप्त, लगभग। लेकिन आपको मैं एक अंदर खाने की एक बात बताता हूं कि अमित जोगी जी की राजनीति जो दो हज़ार आपके तेईस में हुई, ये पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी को मदद करने में ये लगे हुए थे। मेरे विचारों से कई लोग सहमत नहीं होते, आप में से भी कई लोग दर्शक मेरे सहमत नहीं होते, मैं कमेंट्स पढ़ते रहता हूं। मैं हमेशा बोला हूं कि दो हज़ार अठारह में जोगी कांग्रेस ajit jogi जी के रहते हुए नब्बे में से साठ सत्तर सीटों पे bjp को नुकसान पहुंचाई थी, मान के चलिए आप। इसका मैं डिटेल आपको बता चुका हूं, मेरे पुराने वीडियो को आप सुन लीजिएगा। फिर मैं उस बात को बोलता हूं, मैं इस बार दो हज़ार तेईस के विधानसभा में मेरे को लगता है कि चाहे ओम माथुर जी हो, चाहे मनसुख मांडविया जी हो, या अमित शाह जी की टोली कोई हो, ये जोगी कांग्रेस से अंडरस्टैंडिंग करी होगी, ऐसा मेरे को लगता है। और मेरे को लगता ही नहीं, आ, मैं इस बात से सहमत भी हूं कि अमित जोगी जी जो दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव में वो अंदर खाने ऐसे ऐसे प्रत्याशी उतारे जो भारतीय जनता पार्टी को मदद करते रहे सात आठ सीटों को छोड़कर। तो क्या चुनाव के पहले ही कोई ऐसी खिचड़ी पक चुकी थी कि आप हमारी सरकार लाने में मदद करिए और अगर हमारी सरकार आती है तो हम आपको निश्चित रूप से आपके बारे में सोचेंगे, आपका भला करेंगे, या आपको हम अपने साथ मर्ज कर लेंगे, या पार्टी का विलय कर देंगे, या आपको लोकसभा लड़ा के आपको हम केंद्र में ले आएंगे या राज्यसभा में भेजेंगे। देखिए, अमित शाह जी से मिलना अमित जोगी जी का और उस फोटो को वायरल करवाना, इसमें संदेश है, निश्चित रूप से संदेश है। लेकिन एक इसमें पेच फंसा है। क्या पेच फंसा है?
जोगी जी, अजीत जोगी जी जब मुख्यमंत्री थे तब जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं नेताओं के साथ जो अत्याचार हुए, प्रहलाद पटेल से लेकर शिवराज सिंह चौहान जी से लेकर नंद कुमार साय जी से लेकर ना जाने कितने कार्यकर्ताओं को हाथ पैर तोड़ा गया, उनके शरीर को लाल कर दिया गया और एक प्रकार से उनकी राजनीति और जोगी जी की राजनीति का बैकग्राउंड अमित जोगी, देखिए क्या होता है, जो जिस पार्टी में शामिल होता है उस पार्टी की विचारधारा को अपना लेता है, कहीं कोई दो राय नहीं है। लेकिन कुछ इस देश में ऐसे नेता हैं जो भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी में कैसे फिट हो सकते हैं, आप बताइए। आप वामपंथी लोग कैसे आ, भाई आप मान के चलिए धारा 370 हो, राम मंदिर हो, कॉमन सिविल कोड हो, धर्म परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई हो, आपका देश को सुरक्षित करना हो, सेना को मजबूत करना हो, भारत मां की जय बोलना हो, वंदे मातरम बोलना हो, ये सब बातें क्या वामपंथी अमित जोगी जी लोग स्वीकार कर सकते हैं? ये खुद धर्मांतरित ईसाई हैं, इन्होंने, इनका पूरा परिवार पहले हिंदू था, ये ईसाई बने, तो क्या, हालांकि कहीं को दौरा नहीं, भारतीय जनता पार्टी ईसाइयों को लेना चाहती है। केरल में चुनाव जीतने के लिए भारतीय जनता पार्टी जिहादियों के खिलाफ एक नया गठबंधन बनाने की तैयारी में केरल में, और सुनने में भी आ रहा है कि चर्च, ये जो केरल के जो जिहादी हैं, जो आईएसआईएस में भर्ती है, और जो वहाँ पे जो आ, कोल्लम जिला है, आपके कई ऐसे जिले हैं जहाँ पे आ, जिहादी सिर चढ़ के बोल रहा। अभी आप देखिए, आप केटी जोसेफ को जो ईश निंदा के आरोप में हाथ काट दिया गया, उसकी आरोपी की अभी गिरफ्तारी हुई। तो इस तरह की विचारधारा को भारतीय जनता पार्टी और उसके कार्यकर्ता कैसे स्वीकार करेंगे? क्या अमित जोगी जी अपने पूरे इतिहास में जो उनकी राजनीति रही और उनका जो कार्यशैली थी, क्या उसके लिए क्षमा मांगेंगे? क्या उन सबको भूल पाएंगे? क्या भारतीय जनता पार्टी में एडजस्ट कर पाएंगे? क्या केंद्र में एडजस्ट होना लगा है, लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी के छत्तीसगढ़ के कार्यकर्ता क्या अमित जोगी उनके पार्टी को स्वीकार कर पाएंगे? ये बहुत बड़ा प्रश्न है। और फिर मेरे को नहीं लगता कि केंद्र में भारतीय जनता पार्टी या मोदी जी को किसी छत्तीसगढ़ में किसी क्षेत्रीय पार्टी की जरूरत हो, सवाल ही नहीं। आप 11 में 10 तो जीतते चाहें, 4 में, 9 में, 14 में, 19 में आप 2 सीट हारे, 9 जीते आप। मेरे को नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा चुनाव छत्तीसगढ़ में जीतने के लिए किसी भी किसी क्षेत्रीय पार्टी या नेता की जरूरत है। अब पार्टी का दायरा बढ़ाना हो, ईसाई समाज से आदमी को लेना हो और संदेश देना हो तो अलग बात है भाई, ये अलग विषय हो सकता है। लेकिन आपको मैं बता रहा हूं कि अमित जोगी जी का भारतीय जनता पार्टी में एडजस्ट होना और कार्यकर्ताओं को उनका स्वाभाविक रूप से स्वीकार कर पाना बहुत कठिन है। मैं ईमानदारी से आपको बोल रहा हूं, अमित शाह जी क्या चाहते हैं, अगर पूर्व में जबान दिए होंगे लोग विधानसभा के पहले तो उस जबान को तो फुलफिल करना पड़ेगा, भले आपको नुकसान उठाना पड़े। लेकिन मेरा ये विचार है, मेरी ये सोच है, मेरा ये विश्लेषण है कि आ, अमित जोगी जी को लेने से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जो शानदार कार्यकर्ता हैं, जो पार्टी के प्रति समर्पित हैं, कर्मठ हैं, ईमानदार हैं, वो आसानी से स्वीकार कर लेंगे। इसमें मेरे को बहुत डाउट है, शंका है। बाकी तो वक्त बताएगा। मैं नहीं जानता कि ओम माथुर जी, आपके मनसुख मांडविया जी और अमित शाह जी की क्या सोच है। क्या ये सिर्फ सौहार्दपूर्ण वातावरण में मुलाकात था क्या? क्या अमित जोगी जी सरकार बनाने का बधाई देने गए थे क्या? क्या अमित शाह जी उनको बुलवाए थे क्या कि आपने हमको सहयोग किया तो आइए हम मुलाकात करते हैं, चाय पीजिए? मैं नहीं जानता, लेकिन आ, बहुत अच्छी स्थिति अमित जोगी की भारतीय जनता पार्टी में नहीं होने वाली। ये ठीक है, सत्ता है दोनों स्टेट स्टेट में और केंद्र में तो एक अलग बात है, लेकिन आपको मैं बता रहा हूं ईमानदारी से, आ, कुछ हिंदुस्तान में ऐसे नेता हैं जिनका भारतीय जनता पार्टी में रह पाना बहुत कठिन है। मान के चलिए। ये विश्लेषण, ये आकलन आपको कैसा लगा आप जरूर बताइए, कमेंट्स करके बताइए। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी को दायरा बढ़ाना चाहिए, शानदार दायरा बढ़ाना चाहिए, इसको मैं स्वीकार करता हूं। लेकिन किस तरह के कार्यकर्ताओं को नेता और किस प्रकार के विचार के नेता को कार्यकर्ता पसंद करता है, इसका भी ख्याल केंद्रीय नेतृत्व को देखना चाहिए, समझना चाहिए, परखना चाहिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़, जय श्री राम।